नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस class में हम आपको english पढ़ना सिखाएंगे, यानी इस class में औ की मात्रा से बने शब्द और vakyon को जो है english में पढ़ना और लिखना सिखाएंगे, ताकि आपको जो है ना व्हाट्सएप पे मैसेज भेजना हो या मैसेज को पढ़ना हो, आप आसानी से उसको पढ़ना और भेजना सीख जाएंगे। ये english padhne का कौन सा class है? ये 8 class है, ठीक है। तो आइए बिना देर किए हुए class को शुरू करते हैं। class को शुरू करने से पहले आज के इस class को कर दीजिए लाइक और चैनल पे पहली बार विजिट कर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो आइए इस class को हम शुरू करते हैं और हाँ, class को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो यहाँ पे देखिए, इस class में हम लोग क्या सीखेंगे? औ की मात्रा से बने शब्द और vakyon को english में पढ़ना लिखना, ठीक है। तो इसका जो मात्रा देखिए क्या होता है, इस तरह का होता है। क्या होता है? और इसका जो english होता है क्या होता है? ए यू होता है। क्या होता है? ए यू से क्या होता है? औ होता है, ठीक है। तो देखिए, जब ये किसी अक्षर पे औ की मात्रा लगता है तो कैसे उसका english बनेगा? तो देखिए यहाँ पे क पे औ की मात्रा लग गया तो क्या होगा? क होगा। तो सबसे पहले इस अक्षर का english लिखेंगे के, और इसमें कौन सा मात्रा है? औ की मात्रा है, तो यहाँ पे ए यू लगा देंगे तो क्या हो गया? कौ। इसी तरह से म में औ की मात्रा लगा रहा है तो एम से म और औ का english ए यू लगा देना, यानी जिस भी शब्द में औ की मात्रा लगा रहेगा उस अक्षर के साथ जो है ना आपको ए यू का प्रयोग करना है। तो आइए यहाँ पे औ की मात्रा से बने शब्दों को सबसे पहले हम यहाँ पे सीखते हैं, ठीक है ना। तो देख लीजिए यहाँ पे औ की मात्रा का english हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए कौन, तो कौन को english में कैसे लिखा जाएगा यहां पे देखिए, ठीक है। तो क है और इसमें अ की मात-, औ की मात्रा है तो क्या बन गया है? कौ। फिर न है, तो सबसे पहले इस क का english लिखा जाएगा के, और इसमें औ की मात्रा है तो औ की मात्रा का english ए यू और न का english क्या होगा? एन लिख देंगे। तो क्या बन गया? कौन। क्या बन गया? कौन। यहां पे देखिए पौधा, तो देखिए पौधा english में कैसे लिखा जाएगा? पौ, पौ में औ की मात्रा, तो सबसे पहले पी लिखेंगे यहाँ पे, पी से प, और इसमें औ की मात्रा है तो क्या लगेगा? ए यू, और यहां पे धा है तो धा का english क्या होता है? डी एच होता है, और इसमें आ की मात्रा है तो ए लगेगा। क्या लगेगा? ए लगेगा, ठीक है। यहां पे देखिए तो ये बन गया पौधा। अब देखिए शौक, तो देखिए शौक को english में कैसे लिखा जाएगा? श, एस एच, और इसमें औ की मात्रा लगा है तो क्या होगा? ए यू, और क का english क्या होगा? के। तो क्या बन गया? ये बन गया शौक। ठीक है, देखिए यहां पे फौजी, देखिए फौजी, तो फौ क्या होगा? पी एच ए यू, फौ जी, जी का क्या होगा? जे आई होगा, जे डबल ई नहीं होगा। इसको इस तरह से भी लिखते हैं जैसे कि F A U J I, फौजी, ठीक है ना। तो इसको आप ध्यान रखिएगा, इस तरह से भी लिखेंगे तो सही हो जाएगा, और जब आप english का हिंदी में लिखेंगे तो इस तरह से होगा english, ठीक है ना। लेकिन अधिकतर जगह पे आपको इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा english में फौजी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मौसी, देखिए यहाँ पे मौ, तो एम ए यू से क्या होगा? मौ सी, एस आई से सी, ध्यान रखना बड़ी ई की मात्रा का जो है ना डबल ई होता है और आई भी होता है, इसलिए यहां पे हम आई लगाए हैं। सौदा, तो देखिए सौ, तो सौ का english क्या होगा? एस ए यू, यानी सौ का एस और ए यू से क्या होगा? औ होगा। दा, दा का english क्या होगा? डी ए से क्या होगा? दा होगा, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे मौज, तो देखिए मौज को english में कैसे लिखा जाएगा? मौ, मौ में औ की मात्रा, तो मौ का एम, औ की मात्रा के लिए ए यू, और ज का english क्या होगा? जे, तो क्या बन गया? मौज, ठीक है। यहां पे अब देखिए दौड़, तो दौड़ का english क्या होगा? दौ है, तो दौ का डी से द और इसमें औ की मात्रा है तो ए यू, आ ड़ है, ड़, ड़ का english क्या होता है? डी होता है, ठीक है ना। तो क्या होगा? दौड़। अब यहां पे देखिए मौत है, तो मौत को कैसे लिखा जाएगा? यहां पे देखिए, तो मौ एम ए यू से मौ, और त का english क्या हो गया? टी, तो ये बन गया मौत। तो इस तरह से जो है आप इसको लिखिएगा। तो आइए अब बड़े अक्षरों को कैसे लिखा जाएगा english में यहां पे हम सीखते हैं। अब देखिए यहां पे लिखा है मौसम, तो मौसम को कैसे लिखा जाएगा? देखिए मौसम, मौ, एम ए यू से क्या होगा? मौ स, एस ए से स, और म का एम, मौसम। देखिए मौ, मौ का english, उसके बाद सम का english लिख दिया गया है यहाँ पे। एम ए यू से मौ, सम का एस ए एम, सम, क्या बन गया? मौसम, ठीक। चलिए यहां पे देखिए बिछौना, तो बी, तो बी आई छौ, छ का english क्या होगा, यहां पे देखिए छ का english क्या है, सी डबल एच। यहां पे हम क से ज्ञ तक अंग्रेजी में लिखे हैं ताकि हम english में आपको पढ़ना यहां पे सिखाएंगे तो जो कंफ्यूजन होगा इसी से देखकर हम आपको बताएंगे कैसे उसको क्या करना है, ठीक है ना। तो छ C double H A U ना का क्या होगा, एन ए, तो क्या हो गया, बिछौना, ठीक। चलिए यहां पे देखिए खिलौना, तो देखिए खी, खी क्या english, के एच आई लॉ, तो एल ए यू से लॉ ना, एन ए से ना, तो क्या बन गया, खिलौना। अब यहां पे देखिए मौखिक, मौ, तो मौ का एम ए यू मौ, खी, के एच आई से खी, आ क का के, तो क्या बन गया, मौखिक, ठीक है। अब यहां पे देखिए रौनक, देखिए ये नाम है रौनक, कैसे लिखा जाएगा, तो पहले रौ का english, रौ का आर और औ की मात्रा है तो ए यू रौ, नक, रौ हो गया, नक लिखना है, नक, तो न में अ का साउंड आ रहा है तो ए के से क, क्या बन गया, रौनक, ठीक है। चलिए अब यहां पे देखिए कौशल, तो देखिए कौ, के ए यू कौ, शल, एस एच ए श एल से ल, क्या बन गया, कौशल, ठीक है। चलिए अब यहां पे देखिए औरत, तो औ का english यहां पे देखिए इसमें मात्रा डायरेक्ट इसका औ आ गया है, तो ए यू से औ, रत, आर ए टी से त, औरत, ठीक है। अब देखिए चौराहा, चौ, सी एच ए यू से क्या हो गया, चौ, रा, आर ए से रा, हा, एच ए से हा, तो क्या बन गया, चौराहा, ठीक है। अब यहां पे देखिए चौधरी, चौ, सी एच ए यू से चौ, धरी, तो D H A R I, यहां पे बड़ी ई की मात्रा है तो फिर भी हम यहां पे आई लिखेंगे, तो क्या बन गया, चौधरी, ठीक। चलिए यहां पे देखिए औकात, यहां पे औकात, तो औ का english ए यू का, के ए, और त का english क्या होगा, टी होगा, तो ये बन गया औकात। तो दोस्तों इसी प्रकार से जो है आप औ की मात्रा यदि किसी भी शब्द में लगा रहे, चाहे वो छोटा शब्द हो या बड़ा से बड़ा शब्द क्यों ना हो, आपको ध्यान रखना है कि जिस अक्षर पे औ की मात्रा लगा रहेगा उस अक्षर के साथ जो है ना ए यू का प्रयोग करना है, आपका शब्द जो है तैयार हो जाएगा। तो इसी तरह से आप सीखिएगा। तो दोस्तों अभी तक हमने जो है आ की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, सॉरी छोटी ई की मात्रा, उसके बाद बड़ी की मात्रा, छोटी यू की मात्रा, बड़ी ऊ की मात्रा, ए की मात्रा, आई की मात्रा और यहां पे ओ की मात्रा, और आज जो हम लोग सीख रहे हैं वो औ की मात्रा। तो आ की मात्रा ए या डबल ए हम लोगों ने सीखा था, ध्यान रखिएगा। छोटी की मात्रा का आई, बड़ी ई की मात्रा का डबल ई या आई, छोटी ऊ की मात्रा के लिए यू, बड़ी ऊ की मात्रा के लिए डबल ओ या यू, ए की मात्रा के लिए ई, आई की मात्रा के लिए ए आई, औ की मात ओ की मात्रा के लिए ओ और औ की मात्रा के लिए ए यू, जो आज हम लोग अभी सीखे हैं, ठीक है। एक बात और ध्यान रखना है कि ये तो आपका मात्रा अभी तक हम लोगों ने सीखा है, ठीक है, ये सीखा है। तो अब यहां पे जो है english में आपको लिखा हुआ रहेगा तो उसको आप कैसे पढ़ोगे, या आपके मोबाइल पे किसी ने english में लिख कर भेज दिया जिसमें औ की मात्रा लगा है या इसमें से कोई भी मात्रा लगा हुआ है तो उसको कैसे पढ़ेंगे यहां पे देखते हैं। और पढ़ाने के बाद आपको जो है एक चीज और बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए औ की मात्रा जो है ना एक इस प्रकार का भी होता है, जैसे चांद, किसी अक्षर पे इस तरह से चांद लगा रहता है ना, तो इसका भी english ए यू होता है, ध्यान आप रखिएगा। जैसे कि यहां पे होता है ना, जैसे देख लेते हैं यहाँ पे पॉल, क्या है पॉल, तो क्या हो गया P A U L, Paul, ठीक है ना। तो इस तरह से आप ध्यान रखिएगा, ये जो औ होता है ना, ये चांद होता है, इसको चांद बोलते हैं, तो इसका english भी होता है ए यू, क्योंकि इसका उच्चारण औ होता है, ठीक है ना। तो चलिए अब हम इसको पढ़ते हैं, कैसे पढ़ना है इसी में जो है ना इसका प्रयोग आपको हम बताएंगे कि यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जो भी आपका कंफ्यूजन आता है वो सारा का सारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे के से तो मालूम है आपको के से क्या होता है, क होता है, और इसमें ए यू लगा है, तो ये किसकी मात्रा है, औ की मात्रा है, ठीक है ना। तो इसको क्या पढ़ेंगे, क के साथ औ की मात्रा तो क्या होगा, क, आ एन से क्या होता है, न होता है। तो ऑलरेडी मालूम चलेगा आपको क्या लिखा गया है, कौन लिखा गया, ठीक है। अब यहां पे देखिए पी से प, ए यू से औ की मात्रा तो क्या होगा, प। अब देखिए यहां पे डी एच ए से क्या होगा, यहां पे दो शब्द होगा, ठीक है, दो अक्षर होगा, एक तो होगा धा, दूसरा होगा ढा। अब यहां पे ध्यान रखना है कि इसमें से कौन सा अक्षर होगा। देखिए यहां पे ढ, देखिए तो यहां पे दिया है ना, देखिए तो दोनों का english सेम है, है ना। यही चीज आप कंफ्यूज हो जाते हो कि सर यहां पे ढ लगाए कि ध लगाए, ये दोनों english का सेम है, यानी ट टी ए से ट, ठ टी एच ए से ठ, डी से डी ए से ड, डी एच से ढ, एन से अ, सेम टी से टी ए से त, टी एच ए से थ, डी ए से ड, द, डी एच ए से ध, एन ए से न, यानी ट से आड़ा और त से न तक ये सेम english है। तो बस आपको यहां पे उच्चारण पे ध्यान रखना है। तो डी एच ए से क्या होगा, ढ होगा, और डी एच ए से ध भी होगा। तो यहां पे देखिए पी ए यू से क्या होगा, पौ। अब डी एच ए से क्या होगा, धा भी होगा और ढा भी होगा। तो सही अर्थ निकले तो क्या लगेगा, अगर यहां पे हम पौ ढा लगाते हैं तो ये क्या होगा, गलत हो जाएगा। आपका सही जो होगा होता है पौधा, ठीक है ना। तो यहां पे डी एच ए का सही उच्चारण होगा धा, तो क्या होगा, पौधा। पौधा कोई शब्द नहीं बनता है, पौधा ये शब्द हुआ, ठीक है। इसी प्रकार से यहां पे देखिए एस एच ए यू क्या होगा, शौ, के से क, शौक। अब देखिए यहां पे पी एच ए यू से क्या होगा, फौ, जे आई से जी, फौजी। फौजी को इस तरह से भी लिखा जाता है, ठीक है। अब देखिए यहां पे एम ए यू से क्या होगा, मौ, एस आई से सी, मौसी। अब देखिए यहां पे एस ए यू से सौ, डी ए से क्या होगा, अब दा भी होगा और डा भी होगा। तो आपको ध्यान रखना है इस पहले वाले शब्द का इसके साथ कौन सा अक्षर लगाने पर यह सही शब्द होगा। तो सौडा, सौडा नहीं होता है, सौडा नहीं, क्या होता है, सौदा, यानी दा होगा, सौदा, ठीक है। देखिए यहां पे डी एस से ड और डी एस से द, दोनों का सेम english है। तो यहां पे आपको सही अर्थ के उच्चारण पे ध्यान रखना है, सौदा। एम ए यू से मौ, जे से ज, मौज, डी ए यू से द, द, और डी से क्या होगा, द भी होता है और ड भी होता है, तो इसको क्या पढ़ेंगे, द, र पढ़ेंगे यहाँ पे दौड़, या इसको दाऊद भी इसी तरह से लिखा जाता है, दाऊद, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा दाऊद। तो इसको क्या पढ़ेंगे, दौड़, दौड़। यहाँ पे दौद, दौद नहीं होगा, दौड़ होगा, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे इसको दाऊद भी पढ़ा जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए एम ए यू टी क्या होगा, एम ए यू से क्या होगा, मौ, और टी से तो भी होगा और ट भी होगा, तो क्या पढ़ेंगे, मौत नहीं, क्या होगा, मौत, क्या होगा, मौत। इसी प्रकार से जो है आप ध्यान रख करके पढ़िएगा। तो एम ए यू से मौ, एस ए एम से सम, मौसम, बी आई से बी, सी एच ए यू से छौ, एन से ना, क्या होगा, बिछौना, खिलौना, मौखिक, रौनक, कौशल, औरत, चौराहा, चौधरी, औकात। तो ये रहा आपका english से हिंदी में पढ़ना। अगर इस तरह से रहता है तो सबसे पहले आपको यहां पे ध्यान रखना है ट अ से अण तक और त से न तक, ये सेम english है, बस आपको उसका सही जो अर्थ निकलेगा उसी को आपको ध्यान रखना है। आपका जो कंफ्यूजन चल रहा है, मैं जान रहा हूं कि ये सारा चीज कंफ्यूजन चल रहा है, अभी भी चलेगा, लेकिन धीरे धीरे आपका जो है ना खत्म हो जाएगा। तो चलिए औ की मात्रा से बने शब्द के class में यानी अभी इतना ही। अब हम आपको सिखाते हैं औ की मात्रा से बने vakyon को english में कैसे आप लिखोगे या कोई मैसेज किसी को भेजना हो तो आप उसको कैसे भेजोगे। अब जो आपको हम बताएंगे ये सबसे इंपॉर्टेंट है व्हाट्सएप पे मैसेज भेजने और पढ़ने के लिए, ठीक है। तो आप बने रहिएगा लास्ट तक। चलिए अब यहां पे देखिए औ की मात्रा से बने यहां पे वाक्य लिखा गया है। तो इसको लिखने से पहले यह ध्यान रखिएगा कि जब आप किसी को मैसेज भेजते हो तो एक वाक्य के रूप में आप भेजते हो, जैसे कि रोशन घर जा, चाहे रोशन घर पर आ, किसी को बुलाओगे आप या किसी को भेजोगे कहीं पे तो मैसेज करके भेजोगे। तो english में कैसे आप भेजोगे या english में आएगा तो कैसे पढ़ोगे, तो सबसे पहले आपको औ की मात्रा से बने शब्द को लिखना सीखना होगा। अगर आपने उसको लिखना सीख गया तो इसको आप आसानी से लिख देंगे, क्योंकि एक एक शब्द का english आप लिखते जाइएगा आपका वाक्य जो है ना तैयार हो जाएगा। जैसे कि मैसेज भेजना हो, गौरव ने दौड़कर दरवाजा खोला, गौरव ने गौरव ने दौड़कर दरवाजा खोला। तो गौरव का english हम लिखेंगे सबसे पहले गौ, जी ए यू रौ, आर ए वी, गौरव ने, तो एन ई दौड़कर, डी ए यू दौड़, र दौड़ कर, के ए आर दौड़कर दरवाजा, डी ए आर दर वा, दरवा जा, यहाँ पे जे ए होगा, दरवाजा खोला, तो के एच ओ एल ए खोला, ठीक है। अब देखिए माताजी ने पूछा कौन आया, माताजी ने, माता जी, आप माताजी जे डबल ई या जे आई भी लिख सकते हैं। माताजी ने पूछा, तो पी यू यहां पे पी डबल ओ होगा या पी यू भी होगा, पूछा, पूछा कौन, के ए यू एन कौन आया, तो यहां पे डबल ए वाई ए आया और यहां पे प्रश्नवाचक चिन्ह दे देंगे, ठीक है। गौरव बोला, गौरव बोला, बी ओ एल ए बोला, मौसी जी, मौसी जी, जे डबल ई, मौसी जी, मौसा जी, मौसा जी, ठीक। और ए यू आर और Saurabh, S A U R A V, Saurabh हो गया। गौरव मौसी का सामान भीतर रख, ये एक वाक्य है। गौरव, गौरव मौसी का सामान भीतर रख, आर ए के एच, रख। अब यहां पे देखिए, मौसी ने गौरव के लिए कचौड़ी पकौड़ी मौसमी खरीदी। देखिए, मौसी ने गौरव के लिए कचौड़ी क चौड़ी, यहां पे डबल ई भी आप लिख सकते हैं या आई भी लिख देंगे तो सही हो जाएगा। पकौड़ी, पकौड़ी, मौसमी, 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 ठीक। उसके बाद खरीदी, तो K H A R double E D I या डबल ई भी आप लगा देंगे, खरीदी, ठीक है ना। तो यहां पे आप आई भी लगा दीजिए तो सही रहेगा, खरीदी, ठीक है। मौसी को लौकी का रायता चाहिए, मौसी, तो M A I U S I, मौसी को लौकी, L A U के आई, लौकी का रायता, R A Y T A, रायता चाहिए, C H A H I E, चाहिए। तो दोस्तों इसी तरह से जो है आप औ की मात्रा से बने वाक्यों को जो है ना आप english में लिखिएगा या लिखे हुए english को आप आसानी से पढ़िएगा। तो चलिए आज के इस class में यानी english के class 8 में बस इतना ही। आज का यह class आपको कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस class को हो सके तो एक बार और रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और इस class को अपने सभी फ्रेंड को भी शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में। Good night friend, bye bye.